दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे कि Tempered Glass कैसे काम करता है और नॉर्मल कंडीशन में जब आपका फ़ोन गिरता है तो खुद Tempered Glass आपका ब्रेक हो जाता है, लेकिन आपका फ़ोन के स्क्रीन ब्रेक होने से बचाता है। तो इसी बारे में बात करूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंबुज, आप देख रहे हैं Geeky Ambuj। तो stay tune and let's start. तो दोस्तों, जो Tempered Glass होता है फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस का काम करता है और ये जो उसकी क्वालिटी है कि वो खुद ब्रेक हो जाता है और आपके स्क्रीन को ब्रेक होने से बचाता है, इसलिए क्योंकि इसकी स्ट्रक्चर स्ट्रक्चरिंग ऐसे की गई, बनावट ऐसे की गई है जिसके वजह से होता है। तो मैं बनावट के बारे में बात करता हूँ। तो ये तीन टाइप के लेयर्स से बना होता है। जो सबसे नीचे होता है वो सॉफ्ट अब्जॉर्बेंट सिलिकॉन लेयर होता है, उसके ऊपर पीटी फिल्म का आ, मतलब फिल्म लगा होता है और सबसे ऊपर होता है ग्लास लगा होता है। और इन तीनों लेयर्स के बीच में ट्रांसपेरेंट एडहेसिव का यूज किया जाता है। और दोस्तों मैं बता दूं कि जो ग्लास लगा होता है वो नॉर्मल टाइप का ग्लास नहीं होता है। जब आपका ग्लास ब्रेक करता है तो ग्रेनुलर टाइप का शेप लेता है, छोटे छोटे शेप्स ले लेता है जब टूटता है। तो पीटी फिल्म एक नॉर्मल स्क्रीन गार्ड की तरह होता है, जैसे आप पहले स्क्रीन गार्ड यूज करते थे उसी टाइप का काफ़ी पतला फिल्म होता है, स्क्रीन गार्ड होता है। ये काम करता है कि जब आपका Tempered Glass ब्रेक करता है तो आपके जो ग्लासेज हैं वो एक दूसरे के साथ मतलब कि चिपकर हैं। आप सोच देख देखे हो कि जब आपका Tempered Glass टूटता है तो सारे के सारे पार्ट्स होते हैं वो चिपके रहते हैं टूटने के बाद भी, वो इसी पीटी फिल्म की वजह से होता है। अब सबसे ऊपर आता है ग्लास और ग्लास के ऊपर ओलियोफोबिक कोटिंग की जाती है। ओलियोफोबिक कोटिंग इसलिए की जाती है क्योंकि जब आप जब आपका Tempered Glass यूज करते हो तो आपके फिंगरप्रिंट्स के स्टेन ना आ जाए या कोई डस्ट वस्ट ना आ जाए, और आप अगर एक बार साफ़ करो अपने स्क्रीन को तो तुरंत साफ हो जाए, वो ओलियोफोबिक कोटिंग के वजह से ही होता है। और दोस्तों जो ये सॉफ्ट अब्जॉर्बेंट सिलिकॉन लेयर होता है और जो बीच में आपको एडहेसिव लगाए होते हैं वो एक एक टाइप का समझ लो कि वो बुलेट प्रूफिंग का काम करता है। जैसे मान लो कि आपका फ़ोन गिरता है तो उस समय इम्पैक्ट फोर्स एक लगता है, मतलब गिरता है और समझ लो कि इम्पैक्ट हुआ, तो इम्पैक्ट फोर्स जितना होता है और वो सॉफ्ट अब्जॉर्बेंट होते हैं जो लेयर्स होते हैं वो उसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है इक्वली। तो सपोज करो कि आपका जो फोर्स है और वो डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो अगर आपका फोर्स ज़्यादा है तो क्या होता है आपका ग्लास ब्रेक कर जाएगा और इम्पैक्ट फोर्स काफ़ी ज़्यादा हो गया तो आपके उस केस में क्या होगा, आपका Tempered Glass भी ब्रेक करेगा और आपका जो फ़ोन का मेन स्क्रीन है वो भी ब्रेक करता है। अब दोस्तों बात करना चाहूँगा कि स्क्रैच के लिए, तो स्क्रैचिंग के लिए एक और चीज़ समझाना चाहता हूँ। एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है फ्रेडरिक मोर, उन्होंने एक टेबल बनाया है। उस टेबल में दुनिया में जितने भी सब्सटेंसेज है सबको रखा गया है और उसकी hardness के हिसाब से कितना हार्ड है उसके हिसाब से उन्होंने टेबल बनाया है। वन से लेकर टेन तक का टेबल बना हुआ है। तो जो सबसे हार्डेस्ट एलिमेंट है, जो सब्सटेंस है उसको टेन नंबर पर रखा है, जैसे डायमंड हो गया तो डायमंड को टेन नंबर पर रखा गया, और सॉफ्टेस्ट सब्सटेंस टेल टेलकम पाउडर है उसको वन नंबर पर रखा गया है। और इसकी प्रॉपर्टी है कि जो टॉप का जो सब्सटेंस है उससे नीचे, अपने से नीचे वाले जितने भी सब्सटेंस हैं उसके उस पर स्केच डाल देगा।
सपोज करो कि फाइव नंबर पे एक सब्सटेंस है, तो फाइव नंबर वाला सब्सटेंस अपने से ऊपर वालों पे स्क्रैच नहीं डाल सकता, अपने से नीचे वालों पे स्क्रैच डाल सकता है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि जो आपके फ़ोन का जो Tempered Glass का स्क्रीन होता है उसकी जो Mohs स्केल पे वैल्यू होती है सिक्स के आसपास होती है। और आपके आसपास जितने भी सब्सटेंस है, जैसे सिक्के हो गए हैं या चाबी हो गया या चाकू हो गया या और भी सब्सटेंसेज हैं आपके घर में, तो उन सब का जो मतलब कि उनका सबका जो Mohs स्केल वैल्यू है, ज़्यादातर सब्सटेंस का Mohs स्केल वैल्यू कम होता है और उसके वजह से आपके फ़ोन के स्क्रीन पे स्क्रैच नहीं आता। लेकिन एक चीज़ है जो आपके फ़ोन के स्क्रीन पे स्क्रैच डाल सकता है, आप उसका ध्यान नहीं रखें, वो है सैंड। सैंड्स के जो क्वार्ट्स होते हैं उसकी जो Mohs स्केल वैल्यू होता है वो एट के आसपास होता है। तो क्या होता है कि जब वो और आपके फ़ोन पे डस्ट पार्टिकल्स होंगे, डस्ट पार्टिकल में सैंड्स भी हो सकता है। तो अगर आप हार्ड मतलब कि हार्ड हैंड से अगर आप उस अपने स्क्रीन को साफ़ करने की कोशिश करें तो हो सकता है आपके फ़ोन के स्क्रीन पे स्क्रैच आ जाए। तो दोस्तों आप नेक्स्ट टाइम से जब भी अपने फ़ोन के स्क्रीन को साफ़ कर रहे हो या हो सकता है अपने कैमरा की जब लेंसेज साफ़ कर रहे हो, तो उस समय इस बात का ध्यान रखें कि अगर सैंड होगा, सैंड्स का क्वार्ट सैंड्स होगा तो हो सकता है आपके लेंसेज पे या आपके फ़ोन के स्क्रीन पे आ, तो फ़ोन के स्क्रीन पे या Tempered Glass पे स्क्रैचेज आ सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर होगा तो ऐसे करें कि सॉफ्ट हैंड से साफ़ करें, नहीं तो आप स्प्रे का यूज करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों एक सफ़ायर है जिसके Mohs स्केल वैल्यू आठ के आसपास है और उसके वजह से आपके फ़ोन के स्क्रीन पर सैंड या और भी कुछ सब्सटेंसेज है जिसके वजह से स्क्रैच नहीं आ सकता, लेकिन एक थोड़ा सा क्वाइट एक्सपेंसिव होता है। अगर आप उसको अफोर्ड कर सकते हैं तो सफ़ायर ग्लास वाले Tempered Glass परचेज करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो दोस्तों एक और चीज़ बोलना चाहूँगा कि अगर आपने फ़ोन परचेज किया है तो आप अपने फ़ोन के लिए अच्छी क्वालिटी का Tempered Glass और साथ ही साथ बैक कवर भी यूज करें तो आपका फ़ोन फिजिकल डैमेज होने से बचाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड साथ ही साथ सब्सक्राइब करें। And thanks for watching this and have a nice day.